तो में दोसा के नांगल तेसिल में पहुचा हूँ और यहां पर देख सकते हो आप की जो गाउं के लोग सारे जितने भी है वो एक जिगा होए क्योंकि यहां पर जो सरकार के दवारा केम्पिंग जलको सुरक्सित करने के लिए केम्पिंग चलाई जारी है यहां दो यूवास आती है जो यह पूरा कवर करें लोगों को जागरूट कर रहे कि कैसे जो बरसात का पानी कैसे सुरक्सित करें अपन क्योंकि गाउं गाउं में कापी आप देख पारें दोसा के अंदर घूम रहा हूं कड़िबन मेरे को 10-15 दि तो यह दो वाइल लोग इसे पूरे कैम्पिंग में आख कुछ कहना था जाओगे समयतिका मेरे तो बैक्ताई कि अबाली टेम गाउं का नर्ड तूड़ गया या मोटर खराब होगी तो बैपिसला भी में कामा सी और में गाउं गाम में जारें आई बात बता लिए की बरसात का पानी को कैसे सुरूब से बरसात को पानी आपना जिया के गाउं की पंचाई गाउं को अपना नाड़ी तलाव है गाउं को एक आप आपा गेल्लो मना दिया तो नाड़ी तलाह में पानी चलता अबाली टाइम पर आबार तो आप अपने जिंद्गी कार दिया आप्टाप से बहुत मिल के बहुत अच्छा लगा और एक बार में ग्राम्यूने ओनीं से जो अब भी लोगुने इतनी मेहनत की तो इनके भी कुछ समझ में आया, क्या बता आप एक बार बता हे है क्या समझा रहे थे करने लेकिन आने वाली होता अकिस तरह उत्यूर करें अपने जो नाले कुवे उनमें जो गाहों के तलाइं उनमें इस पानी को भेज जही समझा रहे थे ना यह पानी एकत्रित होता है वो पानी एक जद जाए और जांते कि पहली बार तो पानी वहरती नहीं हो तो पानी कि डमिने आई यह कौन से गाउं है यह पास पास मंशायत है और जोसा जिला है नांगल तेसिल है तो दोस्तों यह जो देखा आप मिरसाध चल रहो अब जो का इस्टोफ लिया था और फिर अलुदा जो गाउं है वो भी मैं दिखाऊंगा तो चलते हैं यहां से उस्तों मैंने इस पांच मिंट का ब्रेक लिया और मैंने जो दो यूवा साथी थे वो समझा रहे थे गाउं और लोगों कि किस तरह जल को सुर्ख सी करना है कि जल है तो आगे जीवन है तो मैं भी आप सभी दोस्तों से रिक्वेश्ट करता हूं कि जितना भी हो सके उतना जल को बचाओ और मैं अब आपको जो अलुदा की बाओरी है और अलुदा का खाते आसरा मैं वो दिखाऊंगा आगे चलके आज संडे का दिन है मैं उमीद करता हूं कि आ इसा लगा आपको कमेंट करके बताना तो चलते आगे उन देखते हैं अलुदा की बाओरी अलुदा की बाओरी अब मात दो किलोमेटर रहा है आपको बता देता हूं कि बरसात आने लग गए इस वज़े से में यहां पर यह दुकाने है वहीं पर कुछ देर के लिए रुका और फिर अलुदा में चलके में जो हमां का कादी वो कादी इस टोर है वो भी में दिखाऊंगा अब वो खुला क्या अबील सकता है तो आपका अलोधाखी जो वाली है तो तो दिखाने वाला हूं तो आगे चलते हैं और आगे का मैलता है क्नुक्ठ में तो चलने के बाद में देखना पड़ेगा कि वहां पर अपना जो प्रेटर के विवाग है दोसा का वो किताक ध्यान दे रहा है इन चीजों पर आपको पता है यह चीज में कितनी दूर से दिखाने के लिए आपको अलुदा लिक्या हूं आप वीडियो में कंट्वी वीडियो बने रहे हैं तो आपको इस चीज का पता होगा तो चलते हैं और जने दोस्तों ने अभी तक इस्टाग्राम पर इन्जोई चुका ओई जो फो देख पान रहे हूँ जो खाठी आ शरम है वहापे आ गया और यह आप को बताते तरहों यह बना थारों कुछ लोग में मेरे सब देठे हुए एतो यह जा गाउं चुछ लोग में सब बाते ने मैं सब घर निर महता है जो कुछ आपको बताएं गाउंगे यह स Saidanchi हमारे γ्राव lotus पैंचाय की लोदा के अंदार शरृफपर्थम हमारे फंडित लोल फिसो पैंची बइख भारम किया और अर्थकर निर्मान हुआ और जो हमारे ग्राव पैंचर उन्दार सिर्फपर्थम तो आप देखारों यह जो पूरा अलूदा गाहूं है तो मैं कोशिश करूँगा या तो जो अभी जो खादी का निर्मान अधी भी यहां पर होता है चालू है चालू है बस करें बनाए जाता है दिश है जो खादी का निर्मान में अधी जो खादी आसरम है वो भी दिखाता हूँ यही जो खादी आसरम है यह मेरे पीछे देख बारे हो यह अलूदा गाहं है आप देख सकते हों। दोस्तों मैं जो अलुदा का जो पाओरी है इसको लोग यहां का अलुदा का कुबा नहीं भी बोलते हैं। इस जगे पे हुँआ परजेंडाइं में आप मेरे पीछे देख पाने हैं। यही अलुदा की बाओरी है। और इसकी कंडिसन तो करीबन करीबन बहुत सारा कर दो भाई दो बहुत हुँ इसको फास्टी देख रहा हूं इसको इसकीभी शपाई किजिए बहुत भी प्यारी जगह है आपके गामिंदे इसको आप समालके रखोंगे तो आने वाली जो कीडिया है वो इसको भी याद रखेगी नहीं तो यह दीर दीरे लुप्त हो जाएगी जैसे आप समीचे देख पार हो पूरा मिटी से भर चुका है तो इसका पुने जीवन उद्धा उद्यार कीजिए और जो यहां बैटके लोग गुटका तमाकू यहां के जो दुकानों से कच्रा ला जन्यार के जीरे लोग के जो यहां के जाएगी खार हो जगयार के जाएगी जारी में उद्जारी झाल कर दो कर दो कर दो तो यह अलोदा की बावरी है उसके लाश्ट वाले इससे पर लेकर चल रहूं उस जगर पे उर वहां से में दिया आप ता बता देता हूं इसकी जो कंडिशन है वो किस तरह से हैं तो जोस्तों बहुत ही इसमें गंदगी नहीं होती है जोस्तों परएब बहुत अच्छी तरह होती है तो बहुत ही शानदार है नदरा होता है यहां का फिर मेरे को बहुत आचा लागा है इस जगर पे आकर आप सभी दोस्तों को दिखा के उमिद करता हूं कि मेरे जित्ते भी मेने दोसा स्रीज बनाई है उन सभी को आप इतना ही तो जिन दोस्तों ने अभी तक वह पहले वाले वीडियो नहीं देखे तो वह जाके देखे दोस्तों मेरी इसके लाट वाले इससे पर आ गया और यहां से वह आप नजारा देख सकते हो यहां से आप पूरी बावरी का नजारा पूरा देख सकते हो तो यहां पर इसके नीचे जाने का रस्ता है यह तो मैं निच्चे तो नहीं जाओंगा क्योंकि यहां पर जो स्मेल आ रही है गंदगी की बहुत ही खतरनाक है इसमेल आ रही है कि यहां के जो गाओं के सर्पंज या जो तरह आपने टूरीजम में दोसा के टूरीजम में इस बावड़ी का रख रखाओं करना चाहिए बहुत अच्छी जगह है उस्तों से रिक्वेस्ट करता हूं आप तक आपने मेरे चैनल पर वीजिट कर रहे हो वीडियो देख रहे हो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज मेरे प्यारे दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कीजिए जितना हो सके उतना वीडियो को सेर कीजिए दोस्तों बहुत अच्छा लगा इसे अलुदा की बाओरी कुबानया कापी लोग इसको बाओरी भी बोलते हैं कुबानया भी बोलते हैं तो मैं तो बाओरी बोलूँगा इसको क्योंकि पान करने के लिए यह जगा बनाई हुई है और इस वीडियो को भी में यही end करता हूँ जिन दोस्तों ने ये वीडियो फेस्टूक पेज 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 को फोलो कीजिए और यूटूब पे देख रहे हैं तो यूटूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और यहीं पे मैं वीडियो को end करता हूँ जे हिंद बंदे मात्रम अगले वीडियो पर अगली सी बहुत प्यारी सी लोकेशन पर नेश्टे जो वीडियो आएगा वो भी दामाकेदार आएगा वो चैनल को सब्सक्राइब करके रखे और इस वीडियो को जितना हो सके अपने दोस्तों और फेमली के साथ के सेर कीजिए जे हिंद बंदे मात्रम